नमस्कार दोस्तों, मैं देवेंद्र भारती, uttarakhand राज्य आंदोलनकारी, और इस समय मैं खड़ा हूँ कालागढ़ टाइगर रिजर्व के मैदावन गेट में। और इस गेट की एक ख़ास बात यह है कि यहाँ से ठीक 21 किलोमीटर आगे ये निकलता है दुर्गा देवी में। दुर्गा देवी से रामनगर लगभग लगभग 30-35 किलोमीटर है। तो दुर्गा देवी गेट से और लोहा चौड़ और मैदावन गेट तक सफारी के लिए अनुमति है, अब सफारी करने के लिए अनुमति है, परंतु हमारे इस गेट से आगे लोहा चौड़ के लिए जो कि केवल यहाँ से सात किलोमीटर है, उसके लिए वन विभाग ने रोक लगा रखी है, हमको यहाँ से निकलने की कोई अनुमति नहीं है। दुर्गा देवी गेट से लगभग सोलह सत्रह किलोमीटर लोहा चौड़ होता है, उनको अनुमति है, और हमको यहाँ से जो केवल सात किलोमीटर है, हमारे लिए अनुमति नहीं है। दुर्गा देवी के गेट से वहाँ के सैकड़ों लोगों को रोज़गार मिलता है, और हमारे इस गेट से हमारे किसी भी एक आदमी को इस फॉरेस्ट की वजह से, इस वन की वजह से, इस रिजर्व, टाइगर रिजर्व की वजह से किसी को कोई रोज़गार नहीं मिलता है। तो ये हमारा बड़ा दुर्भाग्य है और बार-बार जनप्रतिनिधियों को भी हमने ये कहा है, परंतु हमारे जनप्रतिनिधि बिल्कुल भी सुनते नहीं हैं। हमारे क्षेत्र से जितने भी इस क्षेत्र से विधायक हुए हैं, सांसद हुए हैं, इस क्षेत्र से हमारे हमारे जिला Pauri garhwal के क्षेत्र से जो मुख्यमंत्री हुए हैं, उन तक हमने अपनी बात पहुंचाई है, परंतु किसी ने कोई सकारात्मक कार्रवाई नहीं की है। सोशल मीडिया के माध्यम से मैं चाहूँगा कि आप सभी लोग हमारा सहयोग करें और इस वीडियो को वायरल करें, ताकि शासन तक, प्रशासन तक और वन विभाग तक, मैं तो कहूँगा कि पीएमओ तक भी जो है बात जानी चाहिए कि ऐसा अन्याय क्यों है। उधर के लोगों को रोज़गार की आवश्यकता है तो क्या इधर के लोगों को रोज़गार की आवश्यकता नहीं है? इतना ही मेरा कहना है। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।